दोस्तों आज मैं आपको दुनिया के सबसे अजीव आविस्कार के बारे में बताऊंगा जिने आप पहली बार देखोगे और हाँ अगर आपने अभी तक हमारे चेनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सबस्क्राइब कर ले गुरूमिंग इस्टेंड ये मशीन उन किसानों के काफी काम आ सकती है जो अपने खेतों में बेडों को पालते हैं वो इस मशीन की मदद से उन्हें इसके उपर उल्टा करके उनके पेरों की सफाई कर सकते हो या फिर उनके सरीर के बाल काट सकते हो जिससे उन्हें भेडों को पकड़ कर रखने और सफाई करने में मेनत भी नहीं लगेगी जिससे काम भी आसानी से हो जाएगा अगर आप बर्फिले इलाकों में रहते हो तो ये टायर ट्रेक आपकी गाड़ी को बर्फ में फसने से बचाएंगे जिनें आपको टायर के नीचे लगाना होगा एसा करने में सिर्फ कुछी मिनट लगते हैं और फिर आप अपनी कार को बड़े आराम और बिना खत्रे के नॉर्मल तरीके से चला सकते हो जो आपको बिना रुके बर्फ के उपर से गुजर्णने में मदद करेगा जब भी हम भारी सूटकेस को केरी करते हैं तो हमें आराम के लिए रुकना पड़ता है तब भी जब उस पर टायर लगे हुए हो लेकिन ये सूटकेस आपकी इस परेशानी को दूर कर देगा जिसे आप ठकने पर ट्रांस्पोर्टेशन के काम में ले सकते हो जो इस कुटर के जैसे चलता है जिस पर एक व्यक्ती आराम से ट्रेवल कर सकता है इस डिजिटल काच को नॉर्मल साइड मिरर से रिप्लेस करके आप कार के अंदर से ही बाहर का अच्छे से व्यूज ले सकते हो जो सब कुछ आपको कार में लगी डिस्पले में दिखा देगा ये आपके ओवर्यू को इंप्रू करने और कम जगय गहने में मदद करेगा और ये ऐसी जगय को देखने में मदद करता है जिने नॉर्मल काच से देखना ना मुम्किन है आपको तो पताई है पवन चक्की की लंबाई काफी उची होने की वज़े से इसे साफ करना काफी मुश्किल है लेकिन इस ड्रोन की मदद से बिना इस पर चड़े सिर्फ नीचे खड़े रहकर ड्रोन कंट्रोलर की मदद से इसे आसानी से साफ किया जा सकता है दोस्तो मुझे इस वीडियो को बनाने में काफी मेनत लगी पर आपको इसे लाइक करने में सिर्फ एक सेकिन लगेगा इसलिए वीडियो को जरूर लाइक कर दें और वीडियो के नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्रेब करना न भूले